महाराष्ट्र के मुंबई के नागपाड़ा क्षेत्र में भगवान गणेश की मूर्ति ले जा रहे समूह पर अंडा फेंकने के आरोप में पच्चीस वर्षीय युवक को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस के एक अधिकारी ने सोमवार को यह जानकारी दी। उन्होंने कहा कि बीते रविवार रात कमाठीपुरा में यह घटना हुई। इसके बाद उपजे तनाव को तुरंत नियंत्रित कर लिया गया। पुलिस अधिकारी ने कहा कि उत्सव आयोजन मंडल कुछ किलोमीटर दूर चिंचपोकली से गणेश की मूर्ति ला रहा था। अधिकारी ने बताया कि व्यक्ति के विरुद्ध भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ तिरपन ए और दो सौ पंचानवे ए के तहत मामला दर्ज किया गया है। उन्होंने कहा कि आरोपी को पुलिस हिरासत में भेज दिया गया है। बता दें कि इकतीस अगस्त से गणपति बप्पा का आगमन होने जा रहा है। महाराष्ट्र में यह त्योहार धूमधाम से मनाया जाता है। पिछले दो सालों से कोरोना के चलते बप्पा के भक्त पंडालों में नहीं आ पा रहे थे, लेकिन इस बार भक्त बप्पा के दर्शन साक्षात कर सकेंगे। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने भी गणपति का त्योहार धूमधाम से मनाने को लेकर प्रदेशवासियों से आह्वान किया है। वहीं प्रसिद्ध लालबाग के राजा के आगमन की भी तैयारी जोरों शोरों से चल रही है। सभी को लालबाग के राजा के आने का इंतजार है। इस बार लालबाग के राजा का पंडाल अयोध्या के राम मंदिर के थीम पर बनाया जा रहा है। इस थीम को साकार करने वाले हैं बॉलीवुड के मशहूर आर्ट डायरेक्टर नितिन चंद्रकांत देसाई। बता दें, लालबाग के राजा के दर्शन के लिए श्रद्धालुओं की हर साल काफी अधिक संख्या में भीड़ लगती है। यही नहीं, दर्शन के लिए घंटों लाइनों में खड़े रहना पड़ता है, तब जाकर कहीं श्रद्धालु दर्शन कर पाते हैं। हालांकि पिछले दो सालों से सब कुछ बंद था। कोरोना काल में दर्शन ऑनलाइन ही किया जा सका था। वहीं इस बार सारे बंधन खुल चुके हैं। इस वजह से भी भक्त काफी उत्साहित हैं। उनका कहना है कि दो साल बाद अब हम लालबाग के राजा का दर्शन कर पाएंगे, इसकी हम लोगों को काफी खुशी है। वहीं मुंबई पुलिस भी जोर शोर से तैयारियों में लगी हुई है।